बारह साल की रेगुलर कंसिस्टेंट प्रैक्टिस के बाद भी मैं इसे नहीं सीख पाया। For almost five days in a week consistently for twelve years मैंने एक पर्टिकुलर चीज़ अपनी ज़िंदगी में करी और तब भी मैं उस चीज़ को नहीं सीख पाया, क्योंकि जब भी मैं उस चीज़ की प्रैक्टिस कर रहा होता था वो एक बहुत ही ज़्यादा फोर्स्ड प्रैक्टिस होती थी। And I personally feel majority of students जो कि इस वीडियो को देख रहे हैं इससे रिलेट कर पाएंगे, क्योंकि उनकी ज़िंदगी में भी प्रॉबेबली ये चीज़ होती थी, क्योंकि हम सब लोग स्कूल गए हैं और ये चीज़ स्कूल से रिलेटेड है और मेरे ख्याल से बहुत सारे लोगों ने अभी प्रिडिक्ट कर लिया होगा। तो भाई अब इस चीज़ का खुलासा कर देते हैं, इतनी देर का मैंने सस्पेंस बनाया हुआ है। फिर हम अपनी लर्निंग पे आएंगे जो कि हम इस लेसन से डिराइव आउट करने वाले हैं, जो कि हम अपनी जेई प्रिपरेशन में डेफिनेटली अप्लाई करेंगे और उसे इंप्रूव भी करेंगे। तो भाई मैं जिस स्कूल में पढ़ा हूँ बचपन से, उसका नाम था, सॉरी नाम है सेंट फ्रांसिस कॉन्वेंट स्कूल। तो कॉन्वेंट स्कूल में हमारी पोएम्स होती हैं शुरुआत में, लाइक डेली बेसिस पे सुबह पोएम्स जो है रिसाइट करवाई जाती हैं। तो एक पोएम थी जो कि स्टार्ट होती थी आर फादर, उसके बाद की मेरे को लाइन याद नहीं है, ऐसे बीच बीच में टर्म्स मेरे को थोड़े बहुत याद हैं, हेलो बी दाई नेम करके, ऐसे लाइक बहुत सारे टर्म्स होते थे अलग अलग। तो लाइक शायद दो मिनट की पोएम होती थी वो ज़्यादा से ज़्यादा, और मैंने उस पोएम को डेली बेसिस पे जब भी मैं स्कूल जाता था मैं उसको रिसाइट ज़रूर करता था। लाइक सभी करते थे, करनी पड़ती थी भाई। स्टेज पर जो भी लाइक जिस जो माइक है जिसके आगे वो बोल रहा है, फिर हमें उसके आगे लाइक रिपीट करना होता था। और लाइक मेरे स्कूल डेज़ भी ऐसे रहे हैं कि मैं probably 99.9% of the days गया ही हूँ स्कूल में। लाइक छुट्टी बहुत ही रेयर चीज़ होती थी मेरे लिए। तो भाई ये पोएम जो है मुझे इन बारह सालों में लाइक एल के जी, यू के जी, उसके बाद फर्स्ट क्लास से लेके टेंथ क्लास तक पढ़ा हूँ मैं स्कूल में। ट्वेल्थ के बाद लाइक जेई प्रिपरेशन वगैरह में आ गए थे, इलेवन ट्वेल्थ में स्कूल नहीं था। तो बारह साल तक स्कूल में रहने के बाद भी हमें आर फादर वाली, मेरे को पर्सनली, मेरे को बहुत सारे स्टूडेंट के साथ भी ये हालत है, उनको ये पोएम अभी भी याद नहीं होगी बहुत सारों को, एक्सेप्ट फॉर दोज जो स्कूल में बहुत अच्छे से पढ़ाई करते थे। मैं स्कूल में बिल्कुल भी अच्छे से पढ़ाई करने वाला स्टूडेंट नहीं था, वही सत्तर साठ परसेंट अस्सी परसेंट वाला स्टूडेंट था। कई बार ये पोएम्स एग्जाम्स में भी आती थी, लाइक शायद मॉरल साइंस के एग्जाम में आती थी तो लाइक आधी लिख देता था मैं, जितनी थोड़ी बहुत याद होती थी उतनी लिख देता था, पर कभी हंड्रेड परसेंट आज तक याद नहीं हुई। तो एक बहुत ही बहुत ही बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन लेसन हम यहाँ से डिराइव कर सकते हैं, that is कि जब इंसान को मज़ा नहीं आ रहा होता, जब प्रैक्टिस करते वक्त या कोई भी चीज़ करते वक्त उसको प्रोसेस में मज़ा नहीं आ रहा होता है, तो कोई चीज़ अगर तुम उससे डेली बेसिस पे बारह साल तक करवाओगे तो उसे वो नहीं याद होने वाली। तो भाई स्कूल में जब मैं सुबह उस पोएम को रिसाइट कर रहा होता था तो मुझे बहुत ज़्यादा नींद आ रही होती थी, बिल्कुल सुबह का टाइम होता था स्कूल के लिए यार, सुबह उठ के जाना फिर उसमें लाइन में खड़ा होना, इतनी नींद आ रही होती थी, किसको अच्छा लगता है भाई, मेरे को तो नहीं लगता था, मतलब in general most of the time नहीं लगता था, अब जो है वो है। So the lesson that we can derive out here is कि एक प्रोसेस का मज़ेदार होना हमारी लर्निंग पे कितना ज़्यादा इम्पैक्ट डालता है। तो ये मैंने तुम्हें एक एक्सट्रीम केस दिया, इसका एक अपोजिट एक्सट्रीम केस भी देता हूँ। मेरा एक कज़िन है, उसको प्रॉबेबली तीन सौ चार सौ या फिर इससे भी ज़्यादा गाने याद हैं, जिसमें से कुछ इंग्लिश के गाने हैं, कुछ हिंदी के गाने हैं, और उसने कभी लाइक स्ट्रेस नहीं दिया कि मेरे को गाने याद करने हैं, उसको ऑटोमेटिकली याद है बहुत सारे गाने।
अकेडमिक्स में वो बहुत ख़राब है, पर उसको इतने सारे गाने याद है कि मेरा दिमाग ख़राब हो जाता है देख के। मुझे लिटरली मेरे को एक गाना भी शायद ढंग से याद नहीं होगा पूरी तरह से, पर वो गानों को इतने ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट के साथ सुनता है, इतने फील के साथ सुनता है, इतने मज़े के साथ सुनता है कि ऑटोमेटिकली वो उसे याद हो जाते हैं। कोई भी नया गाना आता है उसे तीन चार दिन में याद हो जाता है और पूरा पूरा line to line word to word याद रहता है। तो यहाँ पर तुम देख रहे हो मेरे को मज़ा नहीं आ रहा है और कोई चीज़ मुझसे बारह साल करवाई मुझे फिर भी याद नहीं हुई, और चीज़ कितनी थी, दो मिनट की। और एक इंसान है जिसको इतना ज़्यादा मज़ा आ रहा है वो चीज़ करने में और याद नहीं करना चाह रहा, फिर भी याद हो जा रही है। तो कितना ज़्यादा ड्रास्टिक डिफरेंस क्रिएट कर देता है मज़ा आना। So with the help of this video I wanted to highlight the importance of being joyful while studying. कितनी एक्सपोनेंशियल रेट से लर्निंग हो सकती है अगर तुम्हारी पूरी जेईई प्रिपरेशन के दौरान, और let's say at least seventy percent of the times भी अगर तुम joyful फील कर रहे हो और किसी चीज़ को पढ़ रहे हो, तो तुम्हारी लर्निंग रेट एक्सपोनेंशियली, तुम बिल्कुल इनविंसिबल लेवल के इंसान बन जाओगे। ऑब्वियसली ना तुम पूछोगे कि कैसे भाई अपनी लर्निंग रेट को एनहांस करूँ, कैसे अपनी पढ़ाई में मैं सेंस ऑफ जॉयफुलनेस डेवलप करूँ, इसके लिए मैं ऑलरेडी बहुत सारी videos बना रखी हैं। ये वीडियो मैंने इसीलिए नहीं बनाई थी कि मैं तुम्हें इस चीज़ की मैकेनिज्म बताऊं कि कैसे तुम्हें जॉय को डेवलप करना है। इससे रिलेटेड कुछ videos मैंने बना रखी है, but it is a endless topic for me as well. मैं जितनी इसमें एक्सप्लोरेशन करता हूँ उतने ही इसके एंडलेस मेथड्स जो है डिराइव आउट करना शुरू कर देता हूँ। सो डेफिनेटली कभी अगर इस चीज़ पे मैं प्रॉपर रिसर्च कंडक्ट करना शुरू करूँगा तो मैं तुम्हारे साथ ज़रूर शेयर करूँगा। बट काफ़ी सारी ऑलरेडी videos मैंने डाली हुई हैं जिनके लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं, जिसमें मैंने बताया कि कैसे तुम अपनी पढ़ाई में सेंस ऑफ जॉय को इंड्यूस कर सकते हो, जिससे नेचुरल तुम्हें किसी चीज़ को पढ़ने में मज़ा आएगा और तुम्हारी लर्निंग रेट एक्सपोनेंशियली बेहतर हो जाएगी। I hope this video was beneficial enough for you और तुम्हारे दिमाग पर मैंने इस बात का एक इंप्रेशन डाला हुआ इस चीज़ की सिग्निफिकेंस का, joyful फील करने की सिग्निफिकेंस का, and it will make at least some amount of difference in your JEE preparation. So guys, that's all for this video. See you in the next one.